Great entertainer Mithun Chakraborty, हमारे सबके प्यारे मिथुन दा, सबसे ज़्यादा फिल्मों में बतौर हीरो काम करने का रिकॉर्ड बनाए हैं और उनका ये record Guinness book of world record में भी रजिस्टर किया हुआ है। लेकिन हैरानी की बात यह है कि अपने इतने लंबे फिल्मी करियर में मिथुन चक्रवर्ती सिर्फ दो ही डरावनी फिल्मों में काम किए हैं। मिथुन चक्रवर्ती के दो हॉरर फिल्म है, एक 1979 में रिलीज किया हुआ भयानक और दूसरा 1988 में राजकुमार कोहली निर्देशित 20 साल बाद। फिल्म भयानक के बारे में जो रिव्यू है उसका वीडियो आपको इस वीडियो के एंड स्क्रीन में उपलब्ध रहेगा। मिथुन दा के सेकेंड हॉरर फिल्म 20 साल बाद के बारे में आज हम लोग चर्चा करेंगे। 20 साल बाद फिल्म निर्मित हुई थी सन 1988 में। इससे पहले सन 1964 में यही सेम टाइटल से विश्वजीत और वाहिदा रहमान को कास्ट करके एक 20 साल बाद फिल्म बनी थी, जो कि एक कल्ट सस्पेंस थ्रिलरों में गिना जाता है। फिल्म की कहानी कुछ इस प्रकार से है। कबीले की सरदार सरजू की बेटी निशा प्यार करती है एक नौजवान सूरज से। सूरज भी निशा को बेहद प्यार करता है। दोनों एक दूसरे के बिना रह नहीं पाता है। जब सूरज और निशा आपस में शादी का फैसला करता है, तब उसमें दरार बन जाता है कबीला का ही एक लड़का बादल। बादल निशा को चाहता है, लेकिन निशा बादल को बिल्कुल पसंद नहीं करती है। निशा के साथ संबंध को लेके बादल सूरज को धमकाता भी है। जब ये बात कबीले का सरदार सरजू को पता चलता है, तब वो भी निशा और सूरज के संबंध को स्वीकार करने से इनकार करता है। इसके फलस्वरूप निशा खुदकुशी करने की कोशिश करती है और निशा को उस समय बचा लेता है इंस्पेक्टर वर्मा।
निशा की हालत देखकर और इंस्पेक्टर वर्मा के समझाने पर सरजू निशा और सूरज के शादी में हाँ कर देता है और निशा और सूरज की शादी हो जाता है। लेकिन उस गांव का ठाकुर का निशा के ऊपर एक बुरी नज़र था। जब सूरज और निशा शादी के दिन ठाकुर से आशीर्वाद मांगने जाता है, उसी रात ठाकुर निशा के साथ बदसलूकी करने का कोशिश करता है और निशा हवेली के छत से कूद के अपना जान दे देती है। दूसरे ओर बदले के आग में जलता हुआ बादल भी सूरज को मार डालता है। इसके बाद सूरज का दूसरा जन्म होता है, लेकिन निशा की प्रेत आत्मा उसी हवेली में भटकती रहती है और ना ही वो किसी को इस हवेली में आने देती है और ना ही किसी को इस हवेली को खरीदने देती है। वो अपने प्रेमी सूरज की प्रतीक्षा में हवेली में भटकती रहती है। इस जन्म में सूरज वही ठाकुर जिसके कारण निशा की जान गई थी, उसी की बेटी किरण के हस्बैंड के रूप में आता है। और किरण और सूरज जब ठाकुर साहब से मिलने आते हैं, तब ठाकुर साहब सूरज की सूरत देख के चौंक जाता है। लेकिन ठाकुर अपने पिछले जीवन के कहानी सूरज और किरण के सामने खुलासा नहीं कर पाता है। जब सूरज को रात में निशा का ख्वाब आता है और वो बेचैन हो जाता है, तब किरण भी घबरा जाती है। सूरज और किरण उस हवेली में इत्तेफाक से आता है और निशा किसी भी कीमत पे सूरज को हासिल करना चाहता है। निशा बार बार सूरज के ख्वाब में आकर के सूरज को उसकी पिछले जिंदगी के बारे में याद दिलाने की कोशिश करती है। किरण को भी लगती है कि उसका पति सूरज पे कोई बुरी बला का साया जरूर है। निशा के आत्मा के साथ ठाकुर साहब का भी टकरार होता है।
किरण अपने पति के जान बचाने के लिए एक तांत्रिक का सहारा लेती है और दूसरे ओर निशा भी अपने पिशाचिनी के शक्ति के सहारे सूरज को मार के उसे हासिल करना चाहती है। करवा चौथ से दो अमावस पहले इस नक्षत्र जोग से निशा अपने प्रभाव सूरज पे डालना शुरू करता है और जिसका अंत करवा चौथ के दिन ही होने वाला है। लेकिन किरण भी हाल नहीं छोड़ती है, वो किसी भी कीमत पे सूरज को निशा से बचाने का कोशिश करती ही रहती है। आखिरकार भवानी बाबा नाम के एक बीराचारी तांत्रिक के मदद से निशा के आत्मा को मुक्ति मिलती है और सूरज निशा के प्रकोप से मुक्त होता है। भवानी बाबा सूरज से ये बोलते हैं कि निशा के जो कंकाल, जो कि जिसका अंतिम संस्कार नहीं हुआ है, उसे तुम पूर्ण रूप से ठीक ठाक अंतिम संस्कार कर दो तो इस आत्मा का मुक्ति हो जाएगी। सूरज भवानी बाबा का आदेश मान के वही काम करता है और निशा के आत्मा को मुक्ति मिल जाती है और सूरज और किरण का मिलन हो जाता है। यही थी फिल्म बीस साल बाद की कहानी। इस फिल्म को अगर आप एक साधारण मूवी के हिसाब से देखेंगे तो ठीक है, लेकिन अगर इस फिल्म को अगर आप एक हॉरर मूवी के हिसाब से कंसीडर करने का कोशिश करेंगे तो इसमें कुछ दिक्कत है, क्योंकि इस फिल्म का शुरुआत तो बहुत डरावनी तरीके से हुआ था। इस फिल्म का स्टार्टिंग में ऐसा कुछ सीक्वेंस है कि दर्शकों को लगता है कि हाँ, ये एक बहुत डरावना हॉरर फिल्म है, लेकिन जितना जितना ये फिल्म आगे बढ़ता गया उतना ही इस फिल्म का जो रोमांटिक एंगल है ये इसका भूतिया मिजाज पे भारी पड़ गया और आखिरकार ये फिल्म एक प्यासी आत्मा की अधूरी मनोकामना की कहानी में तब्दील हो जाता है, जिसमें दर्शकों को सिंपैथी आता है, करुणा आता है, दया आता है, लेकिन डर नहीं लगता है। और सोशल एंगल से भी देखेंगे तो भी ये फिल्म बढ़िया है। और इस फिल्म में गाना तो बहुत बढ़िया गाना है। वरिष्ठ संगीतकार लक्ष्मीकांत प्यारेलाल जी ने बहुत बढ़िया धुन बनाए हैं इस फिल्म में। इस फिल्म का एक गाना, हम तुम्हें इतना प्यार करेंगे कि लोग हमें याद करेंगे, ये गाना आज भी उतना ही मशहूर है, उतना ही पॉपुलर है, उतना ही लोकप्रिय है जितना उन जमाने में था। इस फिल्म में सभी ने बढ़िया एक्टिंग किए हैं। सूरज के किरदार में मिथुन चक्रवर्ती लाजवाब है। डिम्पल कपाडिया और मीनाक्षी शेषाद्री भी बहुत बढ़िया एक्टिंग किए हैं। ठाकुर के किरदार में अनुपम खेर एज यूजुअल, शक्ति कपूर भी तांत्रिक बाबा के कैरेक्टर में जैसे वो करते हैं हमेशा, जैसे हर फिल्म में एकदम वैसे ही टाइप एक्टिंग किए हैं। और अमजद खान भी इस फिल्म में है। और इस फिल्म में इंस्पेक्टर वर्मा के कैरेक्टर में विनोद मेहरा और कबीले के सरदार के भूमिका में बुजुर्ग अभिनेता ओम प्रकाश बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किए हैं। विनोद मेहरा हम लोगों को छोड़ के चले गए हैं सन उन्नीस सौ सतासी में और ये फिल्म रिलीज हुई थी सन 1988 में, यानी कि विनोद मेहरा गुजर जाने के एक साल बाद ये फिल्म रिलीज हुई थी। इस फिल्म के कहानी लिखे हैं पी डी मेहरा साहब और इस फिल्म के डायलॉग्स लिखे हैं ललित महाजन जी। और ललित महाजन जी इसमें बहुत उम्दा डायलॉग लिखे हैं, खास करके जो फिल्म का क्लाइमेक्स है जहां पे निशा की प्रेतात्मा को भवानी बाबा और किरण समझाने की कोशिश कर रहा है कि मोहब्बत को हासिल करना ही नहीं, मोहब्बत में सैक्रिफाइस या त्याग भी एक बहुत अहम बात है। उस जगह में जो डायलॉग्स है बहुत बढ़िया डायलॉग्स है। और एक जगह है जहां सूरज और निशा अपने अंजाम के बारे में बेचैन होके आपस में बातचीत करते हैं। वहां पे निशा सूरज को कहती है कि सूरज और निशा का कभी मिलन नहीं होता है। जब सूरज उगता है तब निशा गायब हो जाती है और जब निशा आती है तब सूरज चला जाता है। बहुत ही दिल को छू लेने वाली डायलॉग थी ये। और सच में इसमें नाम भी अगर आप नोटिस करेंगे कि सूरज, निशा और किरण, सूरज और किरण का ही फिल्म में मिलन होता है और निशा त्याग करती है।
लेकिन इस फिल्म में भूतिया दृश्य या हॉरर सीक्वेंस की और जरूरत थी। राजकुमार कोहली जो इस फिल्म के निर्देशक थे, जिन्होंने हमें जानी दुश्मन और नागिन जैसे फैंटेसी हॉरर फिल्म भेंट किए हैं, उनसे थोड़ा और बेहतर उम्मीद करते थे हम लोग। और एक बात जो इस फिल्म में थोड़ा खली वो है कि मिथुन चक्रवर्ती का फिल्म है, लेकिन एक्शन इसमें उतना ही है जितने कि आटे में नमक होता है। अगर हम लोग राजकुमार कोहली जी के पिछले कुछ फिल्मों में नजर डालें, जैसे कि जानी दुश्मन, जीने नहीं दूंगा, राज तिलक, ये सब फिल्म में जितने भरपूर एक्शन था उस हिसाब से 20 साल बाद में एक्शन थोड़ा कम है। इस फिल्म में एक हवेली था, एक अत्याचारी ठाकुर था, एक प्रेतात्मा थी, जंगल था, बंजारा थे, सबसे बड़ी बात के मिथुन चक्रवर्ती थे। लेकिन फिर भी ये फिल्म ठीक हॉरर फिल्म नहीं बन पाए। लेकिन अगर आप हॉरर फिल्म के नहीं, मिथुन चक्रवर्ती के फैन है और मिथुन चक्रवर्ती के एक अच्छा मूवी एंजॉय करना चाहते हैं तो 20 साल बाद आप जरूर देखिए। फिल्म भयानक और 20 साल बाद के अलावा मिथुन चक्रवर्ती ने जीने की आरज़ू नाम के एक फिल्म में अभिनय किए थे। वो फिल्म हॉरर फिल्म तो नहीं था, लेकिन लगभग हॉरर फिल्म जैसा ही था और मिथुन दा उसमें एक बहुत ही अजीबो-गरीब कैरेक्टर को निभाए थे। मिथुन दा ने अनिल गंगोली द्वारा निर्देशित कौन कैसे, जिसमें नेताजी सुभाष चंद्र बोस के भतीजे अर्धेंदु बोस भी एक बहुत अहम भूमिका में नजर आए थे, और धुआं, ये दो सस्पेंस थ्रिलर मूवी में एक्टिंग किए हैं। फिल्म कौन कैसे और धुआं, ये दोनों फिल्म ही बॉक्स ऑफिस के कलेक्शन के हिसाब से सफल मूवी थी।